हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे। तो आपके दंगल नंबर आठ का सॉल्यूशन हम देखने जा रहे हैं। टोटल आपके दस दंगल होने वाले हैं, जिनमें से आठ दंगल आज हो चुके हैं। उम्मीद करते हैं आपने दंगल में बहुत ही अच्छा स्कोर किया होगा और दंगल का जो भी पेपर है, जितने भी दंगल है, सबके पेपर NEET के लेवल को ध्यान में रखते हुए ही बनाए गए हैं। तो उम्मीद करते हैं आप जो है वो अच्छा कर रहे होंगे और बाकी के दो दंगल के लिए आपको जो है वो एडवांस में बहुत बहुत एक तरीके से जो है बधाई हो, आपको जो है वो बहुत बहुत जो है वो शुभकामनाएं, उसके लिए आप अच्छा करना, बढ़िया करना। तो यहाँ हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम CHEMISTRY में केवल फिजिकल वाला पोर्शन देखने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 63 देखिएगा, आपको ये बोल रहा है 4.4 ग्राम ऑक्सलेट, ठीक है, ये है आयन में उपस्थित कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपसे पूछी गई है। तो सबसे पहले तो हम मोल निकाल लेते हैं ऑक्सलेट के। तो मोल निकालने का तरीका हमारे पास क्या रहेगा भैया? मोल निकालने का तरीका है गिवन मास अपॉन जो है वो ऑक्सलेट है, तो इसका जो है वो एक तरीके से आपको मोलर मास यहाँ पर निकालना पड़ेगा। तो मोलर मास के लिए जो कार्बन का हो गया कितना 24 और ये हो गया 64, तो ये आ जाएगा कितना 88, ठीक है। तो मोल हमारे पास निकल के आ गए कितने वन बाय ट्वेंटी, ओके। तो मेरे पास जो इसके मोल आ गए। अब मोल से मैं पहले एक काम करता हूँ, मॉलिक्यूल निकाल लेता हूँ। तो मॉलिक्यूल निकालने का तरीका जो है वो हमें पता है, एक मोल में मॉलिक्यूल होते हैं कितने एन ए, तो ये आ जाएंगे कितने एन ए बाय ट्वेंटी। अब जो है वो इसके एक आयन में हमें इलेक्ट्रॉन निकालने हैं। तो एक आयन में इलेक्ट्रॉन के लिए आप ध्यान से देखो, कार्बन में होते हैं कितने 6 इलेक्ट्रॉन, तो टोटल 12 इलेक्ट्रॉन तो कार्बन के, ठीक है। एक ऑक्सीजन में टोटल इलेक्ट्रॉन होते हैं 8, तो 32 इलेक्ट्रॉन हो गए किसके, ऑक्सीजन के, तो टोटल हो गए 4 और ये 4, और फिर जो है वो 2 इसने और ले रखे हैं तो टोटल हो गए 46। तो इसको 46 से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 46 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा अपने पास 2.3 एन ए। तो option number second is correct. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 देखिएगा, 20 M L point one molar H two S O four के विलयन को 30 M L point दो मोलर अमोनियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ मिलाया जाता है, तो परिणामी विलयन की पीएच क्या होगी? आपको जो है वो एक देर का भैया 20 M L point one molar H two S O four solution is added to 30 M L of point two molar N H four O H solution, the pH of resultant mixture. ठीक है, देखो जी, सबसे पहले तो रिएक्शन करवाते हैं। तो H two S O four plus क्या है N H four O H, ठीक है। तो अगर मैं कहूं सबसे पहले हमारे पास बनेगा N H four H S O four और ये जो है वो क्या बना भैया एच टू ओ, ठीक। ध्यान से देखना क्योंकि इसमें इसका वैलेंसी फैक्टर 1 है, तो इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट जो मैं लूंगा वो कितने आएंगे 2, और इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट जो है वो हमारे पास कितने आ जाएंगे 6। ये लिमिटिंग रिएजेंट हो गए, ये 0, इसके जो है वो 4 बच गए और इसके 2 बन गए। अभी ये वाला जो है वो एक एसिडिक सॉल्ट है और एसिडिक सॉल्ट होने की वजह से ये अगेन वापस से क्या करेगा, एक बार रिएक्शन करेगा, और वापस से रिएक्शन करेगा तो N H four H S O four है ना, और साथ में जो है वो अपने पास आएगा NH4OH। अब बनेगा भैया NH4 whole twice SO4 और साथ में जो है वो क्या बना H2O। तो अब इस केस में देखना जरा, इसके जो है वो हमारे पास है दो, इसके है कितने चार। अब ये वापस से जो है कितना हो गया जीरो हो गया, लिमिटिंग रिएजेंट, इसके दो बच गए और इसके दो बन गए। यानी ओवरऑल सॉल्यूशन में दो चीजें आ रही है, एक तो आ रहा है भैया NH4 plus SO4 और एक आपको मिल रहा है यहां पर क्या NH4OH, ठीक है। अब देखो ये तो बेस है और ये क्या है सॉल्ट है, है ना। तो हम क्या बताते हैं भैया, या फिर आप ये कहो कि NH4OH और साथ में हमारे पास है NH4 plus, ठीक है। इसके ग्राम इक्विवेलेंट कितने दो, और इसके NH4 plus के जो है वो कितने हो जाएंगे चार हो जाएंगे, क्योंकि इस सॉल्ट के जो है वो कितने हैं दो ग्राम इक्विवेलेंट है, तो एक में दो है तो इसके चार हो जाएंगे। क्लियर है बात। तो अब ये एक बेसिक बफर बन रहा है और बेसिक बफर के लिए हम बोलते हैं कि भैया जो पीएच होती है या पीओएच होती है वो होती है pKb plus log salt upon base. तो पीकेबी आपको इसका दे रखा है कितना है 4.7 प्लस लॉग सॉल्ट, सॉल्ट की कंसंट्रेशन सॉल्ट के ग्राम इक्विवेलेंट 4 और ये हो गए 2, तो ये कैंसिल हो गया, ये हमारे पास आएगा कितना 2, ठीक है। और लॉग 2 की वैल्यू 0.3 यानी पीओएच आ गई कितनी 5, तो पीएच आ जाएगी कितनी 9। तो ऑप्शन नंबर जो है वो फोर्थ is correct. इसकी पीएच कितनी आएगी 9 आएगी। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। बफर का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी Best है, ठीक है ना, आपने ठीक भी किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 65 आपको बोल रहा है ऑक्सलेट की परमैंगनेट आयन के साथ अम्लीय माध्यम में अभिक्रिया करवाई जाती है तो CO2 के एक अणु को बनाने में शामिल इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी। देखो कि ऑक्सलेट की परमैंगनेट के साथ, ऑक्सलेट होता है भैया C2H4 minus two और परमैंगनेट अपने पास हो गया MnO4 minus, तो हमारे पास बनेगा भैया CO2 और साथ में Mn plus two, ये हो गई रिएक्शन, ठीक है। अब आपको ये बोल रहा है कि इसका केवल हमें एक अणु बनाना है, तो एक अणु बनाने में कितने इलेक्ट्रॉन शामिल हो गए। आप देखो यहां पर प्लस तीन से जो है ये प्लस चार, प्लस चार में चला गया। इसका एक ही अणु बनाना है यानी प्लस चार से प्लस तीन का चेंज आ रहा है, तो कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज आया, एक अणु के लिए एक इलेक्ट्रॉन का चेंज आया, यानी option number first is correct, ठीक है। तो ये है 65। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं 66। निम्न में से असत्य मिलान है, इनकरेक्ट मैच आपको जो है वो ढूंढना है। डेल्टा जी और के का रिलेशन, तो भैया देखो delta G naught is equal to होता है माइनस दो पॉइंट तीन सौ तीन आर टी लॉग के, ठीक है। तो पहला चेक करते हैं अपन कि अगर डेल्टा जी की वैल्यू जो है वो मैं जीरो ले लूं तो delta G naught is equal to zero, तो के की वैल्यू कितनी आएगी, एक आएगी। या आप यहाँ पर के की वैल्यू एक रख दो तो डेल्टा जी जीरो आ जाएगा, तो ये तो ठीक है।
ये सही है। फिर जो है वो आपको जो है वो एक दे रखा है कि भैया डेल्टा जी नॉट की वैल्यू अगर जीरो से ज्यादा है, ये अगर जीरो से ज्यादा है तो के की वैल्यू एक से कम आएगी। बिल्कुल ये तभी संभव है कि के की वैल्यू अगर एक से छोटी है तो ये जीरो से ज्यादा आएगा, या फिर आप यूं कहो कि अगर के की वैल्यू एक से बड़ी है तो जे नॉट की वैल्यू जो जीरो से क्या आएगी, कम आएगी। लेकिन ये वाला गलत है, ये वाला सरासर गलत है कि delta G naught equal to one है तो के वन होगा ना, अगर के वन होगा तो पक्का डेल्टा जी नॉट जो है कितना आएगा, जीरो आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक रिएक्शन आपको दे रखी है, कैल्शियम कार्बोनेट का तापीय विघटन निम्न परिस्थितियों में होता है। ये एक रिएक्शन है, निम्न साम्य के लिए असत्य कथन है कि the thermal dissociation equilibrium of calcium carbonate is studied under different condition. एक रिएक्शन आपको अगेन वही दे दी, for this equilibrium the incorrect statement is, ठीक है, पहला दे रखा है कि भैया delta H is depend on temperature, dependent on temperature, delta H ताप पर निर्भर करता है। भैया किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी जो है, है ना, यहाँ पर इस रिएक्शन की एंथैल्पी जो हो टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करेगी। KC greater than KP above for reaction four above, मतलब केसी की वैल्यू ज्यादा होगी तो केपी बराबर क्या होता है रिलेशन, केपी बराबर होता है भैया केसी और ये होता है आरटी की पावर डेल्टा एनजी। एक ऐसा रिलेशन हमारे पास आता है। तो अब इस रिएक्शन के लिए आप देखो डेल्टा एनजी पॉजिटिव है, तो डेल्टा एनजी पॉजिटिव है तो केपी की वैल्यू केसी से क्या आएगी, ज्यादा आएगी, है ना। तो ये वाला रिलेशन जो है वो ठीक नहीं है। दिए गए ताप पर के का मान CO2 के दाब पर निर्भर करता है, है ना। के का मान जो है वो CO2 के दाब पर निर्भर नहीं करेगा, के का मान केवल ताप पर निर्भर करता है, ठीक है। Delta H is independent of catalyst, भैया डेल्टा एच की वैल्यू जो है डेल्टा एच उत्प्रेरक के प्रभाव पर निर्भर नहीं करता है, ये भी बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना, कि भाई डेल्टा एच जो है वो एक तरीके से कैटलिस्ट पर, कैटलिस्ट कभी भी डेल्टा एच को चेंज नहीं करता है, ठीक है ना। तो ये हो गया अपने पास दाब पर निर्भर करता है, देखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67 कि कैल्शियम कार्बोनेट का तापीय विघटन विभिन्न परिस्थितियों में होता है। कैल्शियम कार्बोनेट ये रिएक्शन दे रखी है, निम्न साम्य के लिए असत्य कथन, आपको गलत स्टेटमेंट चुनना है यहाँ पर, है ना, इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो पहला है भैया डेल्टा एच का मान, डेल्टा एच ताप पर निर्भर करता है। भैया ये तो सही बात है, डेल्टा एच करता है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, क्योंकि delta H two minus delta H one हम किरचॉफ इक्वेशन जो है वो बताते हैं, तो किरचॉफ इक्वेशन से डेल्टा एच की टेम्परेचर पर डिपेंडेंसी तो बताते हैं, ये तो ठीक है। उपरोक्त अभिक्रिया के लिए K C greater than K P relation होता है भैया K P equal to K C और ये आर टी की पावर डेल्टा एन जी। अब इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एन जी की वैल्यू आप देखो कितनी है, एक है, तो एक है तो हमेशा के पी की वैल्यू जो है वो के सी से ज्यादा आएगी, तो दूसरा जो है वो इसका गलत हो गया स्टेटमेंट। दिए गए ताप पर के का मान CO2 के दाब पर निर्भर ये आपके पेपर में निर्भर नहीं करता है, है ना, नहीं करता है। पेपर में जो है यहाँ पर नहीं लगा होगा और यहाँ पर जो है के is independent लगा होगा, ठीक है ना। तो independent on the pressure of CO2 at given temperature, बिल्कुल ये स्टेटमेंट जो है इसका सही है, क्योंकि इंडिपेंडेंट के का मान केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, प्रेशर पर डिपेंड नहीं करता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। डेल्टा एच उत्प्रेरक के प्रभाव पर निर्भर नहीं करता है, ये स्टेटमेंट भी इसका क्या है, सही है कि डेल्टा एच उत्प्रेरक कभी भी अभिक्रिया की ऊष्मा को प्रभावित नहीं करता है। तो केवल इसमें दूसरा जो स्टेटमेंट है ना, ये कैसा है, ये गलत है, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, देखिएगा क्या बोल रहा है कि गैस के एक मोल के लिए औसत गतिज ऊर्जा ई है, तो गैस का वी आर एम एस या यू आर एम एस क्या होगा। तो भैया देखो, हम बोलते हैं V R M S is equal to under the root three R T by M, ये होता है, ठीक है ना। अब जो है वो आपको जो है काइनेटिक एनर्जी दे रखी है, तो किसी भी गैस की काइनेटिक एनर्जी, एक मोल की काइनेटिक एनर्जी हम बोलते हैं कितनी, three by two R T, ठीक है, ये हमारे पास होती है एक मोल की काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो बेसिकली जो अगर three by two R T, यहाँ से मैं अगर आर टी की वैल्यू निकालूं तो ये आ जाएगा R T equal to two E by कितना, थ्री, यहाँ पर पुट कर देते हैं तो अंडर the root three और ये आ जाएगा टू ई बाय कितना, थ्री, और ये एम, ये कैंसिल हुआ तो आंसर आएगा under the root two E by M. ये है भैया क्वेश्चन नंबर अपने पास 68, तो option number first is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, देखिएगा क्या बोल रहा है, उस आदर्श विलयन के लिए क्या स्थितियां होगी जो सांद्रता की समुच्ची परास में राउल्ट के नियम की पालना करता है। तो मतलब राउल्ट के नियम की पालना करने के लिए जो क्या कंडीशन है, तो राउल्ट के लिए डेल्टा एच मिक्सिंग कितनी होती है, जीरो होती है। फिर डेल्टा वी मिक्सिंग कितनी होती है, जीरो होती है। पी टोटल जो है वो हम बोलते हैं किसके बराबर होता है, P naught A X A plus P naught B X B के बराबर होता है। तो एक ऐसा हमें ऑप्शन सिलेक्ट करना है और ऐसा एक ही ऑप्शन मुझे नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है ना। तो ये है भैया अपने पास 69। 70 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, 60 नंबर, निकिल ऑक्साइड का विश्लेषण करने पर यह पाया गया कि 96% आयनों का विन्यास डी एट है। भैया डी एट विन्यास होने का मतलब क्या है, देखो जी, 1 2 3 5, 1 2 3 4 5, ये 6 7 और ये 8। डी एट विन्यास का मतलब एन आई प्लस टू, और एन आई प्लस टू जो है इसका परसेंटेज तो है 98, ठीक है, और सॉरी 96, इसका परसेंटेज तो है अपने पास 96, ठीक है। और दूसरा वाला जो है वो डी सेवन, डी सेवन का मतलब हो जाएगा एन आई प्लस थ्री, तो एन आई प्लस थ्री का परसेंटेज कितना है, 4% है, ठीक है ना। तो अब आपको बोल रहा है कि उसका ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होगा, तो मैं मान लेता हूं देखो जरा कि एन आई एक्स ओ है फॉर्मूला, ठीक है। तो एक्स तो टोटल मिला के कितना है, 100। अब एक्स में से कुछ तो अपने पास है भैया एन आई प्लस टू, है ना, और कुछ है कितना एन आई प्लस थ्री, ऐसा ही है। तो अब मैं ये बोल देता हूं कि भैया एन आई प्लस टू जो है, आप देखो जरा कि एन आई प्लस टू तो कितना हो गया पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है, या इसमें से मान लो ये वाला जो है ये वाई है, है ना, और ये वाला कितना हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा एक्स माइनस कितना वाई, क्लियर है बात। या y की वैल्यू आपको पता है कितनी है पॉइंट नाइन सिक्स, और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा x minus point nine six, ठीक है, या पॉइंट फोर जो है वो उसको आप ये भी लिख सकते हो। तो अब आप देखो इस पर चार्ज देखो कितना आएगा, एक पर प्लस टू है तो y पर कितना आएगा प्लस टू वाई, ठीक, यहां पर एक पर प्लस थ्री है तो ये आ जाएगा थ्री एक्स माइनस कितना वाई, और हमें पता है कि सबका चार्ज मिलाकर जो है वो कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो यहां पर मैं बोलूंगा two y plus three x minus y और minus two is equal to कितना आएगा, जीरो आएगा। अब y की वैल्यू जो है मैं यहां पर पुट कर देता हूं, तो y की वैल्यू जो है वो कितनी है पॉइंट नाइन सिक्स है, तो पॉइंट नाइन सिक्स यहां पर पुट कर देता हूं, तो two into point nine six plus three x minus point nine six minus two is equal to zero. तो यहां से जो है वो हमारे पास x की वैल्यू निकल के आएगी और इसको सॉल्व करो, x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी कितनी पॉइंट नाइन एट। तो ऐसा एक ही ऑप्शन है पॉइंट नाइन एट वाला, कौन सा option number fourth is correct, ठीक है। तो ऐसा है भैया, ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। सेवेंटी के बाद में क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखिएगा, आपको बोल रहा है एक रिएक्शन आपको दे रखी है कि बम कैलोरीमीटर में करवाई जाती है तथा दो सौ अट्ठानवे पर डेल्टा यू का मान आपको इंटरनल एनर्जी इतना देर का, एंथैल्पी परिवर्तन डेल्टा एच पूछ रहा है आपसे। तो डेल्टा एच और डेल्टा यू का रिलेशन क्या होता है, delta H equal to delta E plus delta N G R T, ये रिलेशन होता है। तो डेल्टा ई तो आपको दे रखा माइनस का सेवन, माइनस का seven forty two point seven plus इस रिएक्शन का डेल्टा एन जी देखिएगा जरा कि डेल्टा एन जी होता है total moles of gaseous product minus total moles of gaseous reactant. तो प्रोडक्ट की साइड एक प्लस एक कितने हो गए दो, और दूसरी तरफ जो है वो अपने पास ये डेढ़ हो गया और ये एक हो गया, तो टोटल ढाई, तो ये आएगा अपने पास माइनस का वन बाय टू। तो यहां पर आ जाएगा भैया माइनस वन बाय टू, और आर की वैल्यू क्योंकि किलो जूल में है तो इसको जो है ट्वेंटी फाइव बाय थ्री लेना पड़ेगा ये जूल में, और टेम्परेचर जो है वो कितना देर का टू नाइनटी एट किलो में बदलने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। आप देखो ओवरऑल जो वैल्यू आएगी ना वो एक तरीके से माइनस में सेवन फोर्टी टू से ज्यादा आएगी, और माइनस में सेवन फोर्टी टू से थोड़ी सी वैल्यू ज्यादा है तो एक ही ऑप्शन यहाँ पर सेट होता है, कौन सा minus seven forty three point nine, ठीक है। और इसमें जो वैसे आपको सोचना भी नहीं था, आप जो है वो ये देख लो कि डेल्टा एन जी नेगेटिव है ना, और डेल्टा एन जी नेगेटिव है तो यहाँ पर इस केस में जो है वो डेल्टा ई की वैल्यू जो है वो ज्यादा आएगी, और डेल्टा ई की वैल्यू ज्यादा तो इससे कम वाला एक ही ऑप्शन अपने पास है। क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी टू, देखिएगा क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है भैया 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर एसिटिक अम्ल के पॉइंट जीरो एक मोलर विलयन की विशिष्ट चालकता कप्पा आपको दे रखी है, लेकिन ये कप्पा जो है ध्यान से देखो मीटर इनवर्स में दे रखी है, है ना। फिर जो है वो आपको दे रखा है अम्ल के वियोजन की मात्रा ज्ञात कीजिए 25 पर अनंत अनुता पर मोलर चालकता ये है, और ये भी आपको मीटर स्क्वायर में दे रखी है।
आपको पता होना चाहिए अल्फा निकालने का तरीका हमारे पास होता है lambda M C upon lambda M infinite, ये दे रखा है। और इसकी वैल्यू निकालने का तरीका हमारे पास ये होता है भैया kappa into thousand by M. लेकिन ये वाला तरीका तब काम में लेते हैं जब जो है वो अपने को कप्पा सेंटीमीटर इनवर्स में दे रखा हो। तो पहले तो इसको मीटर इनवर्स में बदलना पड़ेगा। तो मीटर इनवर्स में जो है वो निकालने का तरीका हमारे पास ये रहेगा कप्पा बाय एम, एम का मतलब मोलरिटी। अभी भी देखो कप्पा जो आपको दे रखा है ना, ये दे रखा है point zero one six two Siemens और ये आ जाएगा मीटर इनवर्स में। लेकिन यहां पर जो मोलरता है, मोलरता हमारे पास होती है पॉइंट जीरो वन, ये आ गई भैया मोल पर लीटर में। अब पर लीटर को आपको जो है किसमें बदलना पड़ेगा, इसको मीटर में बदलना पड़ेगा। तो एक लीटर में दस की घात माइनस तीन मीटर क्यूब होते हैं, तो दस की घात माइनस तीन यहां पर लगाना पड़ेगा, तो ये आएगा दस, ठीक है। तो इसको डिवाइड करूंगा किससे, दस से। तो ये हमारे पास इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा भैया पॉइंट जीरो जीरो एक छह दो, ठीक है। ये हमारे पास आ गई लैम्डा एम सी की वैल्यू, और ये लैम्डा एम सी की वैल्यू आएगी साइमन मीटर स्क्वायर पर मोल में, ठीक है ना। तो यानी कि जिस यूनिट में लैम्डा एम इनफाइनाइट है उसी यूनिट में लैम्डा एम सी की वैल्यू भी निकल के आ गई। और इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये आ गया भैया सोलह पॉइंट दो गुणा दस की घात माइनस कितना, चार। क्लियर है बात। तो अब यहां पर रख देते हैं, तो ये तो आया सोलह पॉइंट दो गुणा दस की घात माइनस चार, और नीचे वाली वैल्यू तीन सौ नब्बे पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस चार दे रखी है। ये हो गया सॉल्व, क्वेश्चन खत्म। तो ये आएगा पॉइंट जीरो चार एक चार और परसेंटेज में आ जाएगा कितना, चार पॉइंट एक चार परसेंट, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपने थोड़ा सा मतलब पढ़ा होगा ध्यान से। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपने आपसे या तो हुआ नहीं होगा या आपका पक्का गलत हुआ होगा, ठीक है। लेकिन फिर भी जो है क्वेश्चन जो है वो पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ही है, यूनिट का खेल है, यूनिट का ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन जो है वो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 73 में देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया में विषमांगी उत्प्रेरण शामिल होता है। सरफेस CHEMISTRY से रिलेटेड क्वेश्चन है। समांगी उत्प्रेरण का मतलब होता है कि रिएक्टेंट और कैटलिस्ट दोनों एक ही फिजिकल स्टेट में हो। विषमांगी का मतलब होता है रिएक्टेंट और जो अपना कैटलिस्ट है ये अलग-अलग फिजिकल स्टेट में हो। तो यहाँ पर देखिएगा कैटलिस्ट जो है वो अपने पास ये तो हो गया समांगी उत्प्रेरण, इसने बोला विषमांगी होना चाहिए, ये विषमांगी उत्प्रेरण हो गया, ये भी विषमांगी उत्प्रेरण हो गया, ये समांगी है तो केवल बी और सी अपना आंसर जाएगा, ठीक है। तो ये है 73। आगे जो है वो अपन नेक्स्ट सेक्शन की तरफ चलते हैं अपने फिजिकल वाले में। तो क्वेश्चन नंबर अपने पास है भैया यहाँ पर 96। देखिएगा ये क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि एक गैसीय हाइड्रोकार्बन है कि 10 एम एल को पूर्णतः दहन करवाने के लिए 55 एम एल O2 की आवश्यकता होती है, तो एक्स का मान क्या होगा। देखिएगा जरा कि सी फोर एच एक्स, इसको मैं जला रहा हूं, इसको जला रहा हूं तो फोर सी ओ टू बनेगा, प्लस साथ में जो एक्स बाई टू क्या बनेगा, एच टू ओ बनेगा। बैलेंस कर लेते हैं। तो यहां पर ऑक्सीजन टोटल हो गया 8 और एक्स बाई टू यहां से आ गया है ना। तो यहां पर तो ओ टू लेना है, ये ऑक्सीजन के एटम है, तो इसको थोड़ा सा सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा 16 प्लस कितना x, और यहाँ पर मैं लिखूंगा तो ये आ जाएगा 16 प्लस एक्स बाई कितना 4। अब देखिएगा आपको क्या बोल रहा है कि इसके 10 एम एल के लिए, है ना, 10 एम एल के लिए 55 एम एल, यहां पर देखो इसके एक मोल के लिए जो हो कितने की जरूरत है, 16 प्लस एक्स बाई फोर की जरूरत है। तो 10 एम एल के लिए कितने की जरूरत होगी, 16 बाई फोर इंटू दस, और ये किसके बराबर है, ये 55 के बराबर है, ठीक है। ये 5.5 आ गया, तो ये इसको सॉल्व कर लेता हूं, तो 16 plus x by four equal to कितना, 5.5, ठीक है। और ये अपने पास आ जाएगा कितना, 22 आ जाएगा क्या, ठीक है। तो 16 प्लस एक्स इक्वल टू कितना, 22, तो एक्स इक्वल टू निकल के आ गया कितना, 6। तो option number second is correct, ठीक है ना। मोल कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आयनिक का क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चलो करते हैं, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है ना। ये आपको बोल रहा है कि पॉइंट वन मोलर चार सौ M L H two S O four विलयन को पॉइंट वन मोलर चार सौ एम एल एन ए ओ एच में मिश्रित करने पर विलयन की पीएच का मान लगभग 1.3 प्राप्त होता है। अप्रोक्सीमेटली जो है वो 1.3। चेक करते हैं भैया कि यहाँ पर इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट हमारे पास आ जाएगा। देखो मोलरिटी पॉइंट वन है तो नॉर्मलिटी हो जाएगी पॉइंट टू इंटू कितने, 400, ठीक है। तो इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट आ गए कितने, 80। फिर इसके मिलीग्राम इक्विवेलेंट चेक करते हैं तो ये आ गए कितने, 40। तो H plus चेक कर लेते हैं, तो H plus निकालने का तरीका N one V one minus N two V two, तो ये टोटल 40 है ना, N one V one minus N two V two divide by चालीस और चालीस कितना हो गया, 800 हो गया। तो ये आ गया वन बाय ट्वेंटी, है ना। और वन बाय ट्वेंटी बोले तो five into ten to the power minus two, ये H plus आ गए, तो पीएच निकल के आएगा दो माइनस लॉग पाँच, और लॉग पाँच कितना होता है पॉइंट सेवन, यानी कि वन पॉइंट थ्री के अप्रोक्स आ रहा है, यानी कि ए सही है, ठीक है। जल का आयनिक गुणनफल ताप पर निर्भर करता है, बिल्कुल भैया के डब्ल्यू जो होता है वो ताप पर निर्भर करता है, इसमें कुछ सोचने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। एक क्षारकीय अम्ल, एक क्षारकीय अम्ल का के ए इतना है, पीएच 5 है, इस अम्ल के वियोजन की मात्रा 50% है। तो भैया देखो पीएच 5 का मतलब H plus कितना, 10 की घात माइनस पांच, और के ए बराबर हम बोलते हैं कितना होता है, C alpha square upon one minus alpha, ये होता है के ए। या फिर अल्फा is equal to हम बोलते हैं under the root K A by C. अगर हम जो है वन माइनस अल्फा को क्या माने, नेग्लेक्ट माने तब। तो यहाँ पर जो है वो ये तो आ गया 10 की घात माइनस पांच और ये भी 10 की घात माइनस पांच, तो अल्फा की वैल्यू तो एक आ गई, और अल्फा की वैल्यू एक आने का मतलब ये तो जो है वो एक तरीके से क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। तो ये हो सकता है भैया ये वाला जो है वो तो क्या हो गया, गलत हो गया। ली शाटलियर नियम के नियम समायन प्रभाव के लिए लागू नहीं होता। बिल्कुल भैया समायन प्रभाव के लिए, समायन प्रभाव को एक्सप्लेन ही हम ली चैटलियर प्रिंसिपल से करते हैं। तो यहाँ पर केवल और केवल जो है फर्स्ट एंड सेकंड ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं, तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 98। ये आपको बोल रहा है वाई ग्राम अवाष्पशील कार्बनिक पदार्थ जिसका अणुभार एम है, 250 ग्राम बेंजीन में घुला हुआ है, बेंजीन का उन्नयन स्थिरांक के बी, इसके क्वथनांक में उन्नयन delta TB is equal to हम बोलते हैं भैया एक तरीके से के बी इंटू एम है ना, तो के बी ये आपको दे रखा है। मोललता कैसे निकालते हैं, मोललिटी कैसे निकालते हैं, तो मोलरिटी का मतलब given mass upon molar mass, और ये मास ऑफ सॉल्वेंट ग्राम में हो तो ऊपर लगा दो आप क्या थाउजेंड, ये चार्ज आएगा, तो ये अपने पास आ जाएगा four Y into K B by M. ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, four Y into K B by M, ऐसा एक ही ऑप्शन है, option number second. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 99, काइनेटिक का क्वेश्चन है। देखिएगा, शून्य कोटि अभिक्रिया, प्रथम कोटि अभिक्रिया, द्वितीय कोटि अभिक्रिया, छद्म एकाणविक अभिक्रिया, ये सारा दिया हुआ है। देखो इसको तो हम बोलते हैं विलहेल्मी इक्वेशन, और ये जो है किसके लिए सही है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए ही सही है, ठीक है। तो क्यू का जो है वो चौथा आएगा, और क्यू में चौथा एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सेकंड, ये लो खत्म बात। फिर जो शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए जो है वो हंड्रेड परसेंट आपको पता होना चाहिए, केवल एकमात्र शून्य कोटि की अभिक्रिया ही है जो कि एक दिए गए समय में पूरी होती है, बाकी कोई भी रिएक्शन कंप्लीट नहीं होती है। फिर जो है वो द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए जो है हमें पता है कि टी हाफ जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, कंसंट्रेशन के, ये भी ठीक है। और छद्म एकाणविक अभिक्रिया के लिए कम से कम दो क्रियाकारक शामिल है, जिनमें से एक एक्सेस में होगा तो वो छद्म कोटि की अभिक्रिया हो जाएगी। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 99। लास्ट क्वेश्चन अपने पास है भैया, एक रिएक्शन दे रखा है, गैसीय रासायनिक समीकरण एक बंद पात्र में कराई जाती है तो बी के सांद्रण में 10 सेकंड में इतने की वृद्धि होती है तो सी के दिखने की दर होगी, rate of appearance of C. देखिएगा रिएक्शन ऐसी है कि 2A is converting into four B plus C, ठीक है। अब बी की सांद्रता जो है वो 10 सेकंड में इतनी बदलती है, यानी कि एक तरीके से बी के सापेक्ष अभिक्रिया की दर dB by D T में अगर निकालूं तो ये पांच गुणा दस की घात माइनस तीन डिवाइड बाय कितना आ गया दस, तो यानी ये आ गया पांच गुणा दस की घात माइनस चार, dB by D T की वैल्यू निकल के आ गई। तो सी की रेट ऑफ अपीयरेंस, तो यहां पर रिलेशन ये आएगा one by four dB by D T is equal to D C by D T. तो आपको जो है D C by D T की वैल्यू पूछी है, तो dB by D T दे रखा है कितना, पांच गुणा दस की घात माइनस चार डिवाइड बाय कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, यानी ये आ जाएगा भैया अपने पास एक पॉइंट दो पांच गुणा दस की घात माइनस चार। ये आंसर जाएगा option number fourth is correct. तो ये था आपका पेपर, आपके दो दंगल बचे हैं, उसके बाद में 17 जुलाई जिसके बारे में जो है वो आपने जिसके जिसको लेकर पूरे साल भर तैयारी की है उसका एग्जाम है। तो भैया बढ़िया करना, अच्छा करना, और डरने की जरूरत नहीं है भैया, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। कॉन्फिडेंस रखो कि भैया मेरा ही नहीं होगा तो किसी का ही नहीं होगा, ऐसा कॉन्फिडेंस आप में होना चाहिए इस टाइम पर। तो आगे के दो दंगल के लिए आपको Best ऑफ लक। ये दोनों दंगल आपको यही सोच कर देने हैं कि भैया आप 17 जुलाई को NEET के एग्जाम में बैठे हो, ठीक है। तो आप ये समझना कि ये दोनों दंगल जो है आपके NEET का एग्जाम है, आप NEET का ही पेपर दे रहे हो। और बाकी जो है सत्रह जुलाई को मिलते हैं शाम को। आप अपने स्कोर जितना भी आए वो वीडियो के नीचे जरूर लिखना, इस दंगल में कितना आया, स्कोर कितना बन रहा है ये भी वीडियो में लिखना, और बाकी जो है वो किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो वो भी लिखना। मिलते हैं नेक्स्ट में, thank you.
Hello students, myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC. CLC की दंगल सीरीज में हम डिस्कस करेंगे एट्थ नंबर दंगल, दंगल। ओके स्टूडेंट्स, सबसे पहले the IUPAC name of the compound, IUPAC name. ठीक स्टूडेंट्स, इसमें अगर मेन चेन हम सिलेक्ट करते हैं, इसको देखा तो ये अपने पास एक मेन चेन होगी। मेन चेन में वन नंबर, टू नंबर और three number. Ester functional group है, एस्टर फंक्शनल ग्रुप की बात करते हैं और ये अपने पास एल्किल एल्केनोइड इसका नॉमेनक्लेचर होता है। एल्काइल ग्रुप का मतलब यहां पे कौन सा ग्रुप हो गया, इथाइल ग्रुप हो गया। इथाइल ग्रुप में तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ethyl two methyl propanoate, ethyl two methyl propanoate. तो कौन सा सही हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Next, which of the following compound show geometrical isomerism? कौन सा कंपाउंड ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है? डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट कंपाउंड में अपने पास even number of double bond है, even number of double bond है तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री और centre of symmetry both are absent. POS भी क्या होगी, एब्सेंट है, सीओएस भी क्या है, एब्सेंट है। तो ऑप्टिकली एक्टिव है और ये क्या शो कर रहा है, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है। सेकंड ऑप्शन में इस रिंग पे यहां पे ये sp3 carbon से वैलेंसी डिफरेंट हो गई, इस sp3 carbon से वैलेंसी डिफरेंट हो गई और इसके कारण ये क्या शो कर रहा है, जीआई शो कर रहा है। इसमें ये वाला कंपाउंड जीआई शो नहीं कर रहा है। सो डबल बॉन्ड पे दोनों ग्रुप जुड़े जो क्या हो गए, सेम प्लेन में हो गए, तो ये भी जीआई शो नहीं कर रहा है। तो कौन सा कंपाउंड जीआई शो कर रहा है, सेकंड ऑप्शन अपने पास जीआई शो कर रहा है। Okay, next, decreasing order of the minus I effect, decreasing order of minus I effect. हमें ये ट्राइड गिवन है, इस ट्राइड में आई इफेक्ट के डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। First of all positive charge का माइनस आई इफेक्ट है कंपैरेटिवली न्यूट्रल स्पीसीज से ज्यादा होता है, तो पॉजिटिव चार्ज अपने पास ये हो गया, इसका आई इफेक्ट सबसे ज्यादा होना चाहिए। NO2 और जो कार्बोनाइल ग्रुप है इसमें से किसका इफेक्ट माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, NO2 का माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, तो ये NO2 का माइनस आई इफेक्ट ज्यादा हो गया। उसके बाद कार्बोनाइल का, तो अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अपने पास फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Okay, next, Correct order of the stability of the carbocation. Carbocation की स्टेबिलिटी का ऑर्डर चेक करना है। ये अपने पास बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन है, बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन में सी एच थ्री ग्रुप है, बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन में सी डी ग्रुप है और बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन में ओ सी एच थ्री ग्रुप है। तो तीनों के तीनों ग्रुप है वो कौन सी पोजीशन पे, मेटा पोजीशन पे ग्रुप है। तो only minus I effect considered in following compound, minus I effect और आई इफेक्ट, प्लस आई इफेक्ट। इसका कैसा इफेक्ट होता है? प्लस आई इफेक्ट होता है। इसका कैसा इफेक्ट होता है? प्लस आई इफेक्ट होता है। इसका माइनस आई इफेक्ट होता है। और इन दोनों में से भी किसका प्लस आई ज्यादा होता है? सी डी थ्री का प्लस आई क्या होता है? ज्यादा होता है। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी होगी? फर्स्ट इसकी, फिर इसकी, फिर इसकी और फिर इसकी। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी आई? थर्ड की होगी, फिर उसके बाद सेकंड की, उसके बाद फर्स्ट की। और due to the minus I effect stability क्या होगी? डिक्रीज होगी। कौन सा ऑप्शन हो गया? थर्ड ऑप्शन अपने पास हो जाएगा। Okay, next, arrange the marked carbon carbon bond in the above compound in the decreasing order of their bond length. Bond length के डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो डियर स्टूडेंट्स देखते हैं, अपने पास ये कंपाउंड ए हो गया, ये कंपाउंड बी और ये कंपाउंड सी है। ऐसा कंपाउंड है, इसमें रेजोनेंस के कारण कैसे करेक्टर आ जाएंगे? डबल बॉन्ड के करेक्टर आ जाएंगे। तो इस बॉन्ड में कुछ कैसे करेक्टर हो जाएंगे? डबल बॉन्ड के करेक्टर हो जाएंगे। इसमें तो हमेशा ही बॉन्ड में कैसे रहेंगे? डबल बॉन्ड के करेक्टर रहेंगे। और डबल बॉन्ड के करेक्टर रहेंगे तो ये बॉन्ड लेंथ सबसे स्मॉलर होगी। इसमें डियर स्टूडेंट्स कि hyper conjugation, hyper conjugation structure बनेगी सी एच एच और एच, ये हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर बनेगी। इस हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर के कारण कैसे करेक्टर आ जाएंगे? डबल बॉन्ड के करेक्टर आ जाएंगे। दोनों इलेक्ट्रॉन इधर आएंगे, ये इलेक्ट्रॉन इधर चले जाएंगे। और हमने कहा C H H H plus बिना बॉन्ड के द्वारा डबल बॉन्ड सी एच, और ये हो गया अपने पास C H two minus. Hyper conjugation और रेजोनेंस में कौन डोमिनेंट होता है? रेजोनेंस डोमिनेंट होता है। तो कौन से में डबल बॉन्ड के करेक्टर ज्यादा आएंगे? इसमें डबल बॉन्ड के करेक्टर ज्यादा हो जाएंगे। तो सबसे लॉन्गर होगी सी वाली, ठीक है, उसके बाद ए वाली, और सबसे स्मॉलर हो जाएगी बी वाली। तो कौन सा ऑर्डर सही हो जाएगा? थर्ड वाला ऑर्डर सही हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिस्कस करते हैं।
Next, the correct decreasing order of the basic strength. Basic strength को कंपेयर करना है। यहां नाइट्रोजन का नॉन पेयर है, क्या रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है? क्या रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या रहेगी? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी, डोनेटिंग टेंडेंसी भी ज्यादा रहेगी और क्या हो जाएगा? मोर बेसिक हो जाएगा। यहां भी non pair of resonance, non pair of electron resonance में पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो यहां भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी। इनमें अगर कंपेयर करें तो यहां रिंग का माइनस आई इफेक्ट होगा और यहां रिंग का माइनस आई इफेक्ट है वो पास वाले एटम पे होगा, तो इनमें से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी NH2 में ज्यादा रहेगी और इसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा रहेगी। इन दोनों के कंपेयर में इसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। इन दोनों के कंपेयर में इसकी बात करें तो इसका नॉन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, इसका नॉन पेयर भी रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा। रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा सी डबल बॉन्ड ओ और NH2, तो यहां इसका माइनस आर इफेक्ट क्या होता है? ज्यादा होता है। तो सबसे कम बेसिक ये दोनों, इन दोनों की बजाय कम बेसिक होंगे और सबसे ये क्या हो जाएगा? लेस बेसिक हो जाएगा। अमाइड है, लेस बेसिक हो जाएगा। तो हमें डिक्रीजिंग ऑर्डर सिलेक्ट करना है। तो सबसे ज्यादा बेसिक कौन हुआ? फर्स्ट, उसके बाद अपने पास सेकंड, उसके बाद सेकंड, उसके बाद कौन सा हुआ? थर्ड वाला, सबसे कम फोर्थ वाला। कौन सा ऑप्शन सही हो गया? फर्स्ट वाला ऑप्शन सही हो गया अपने पास। Okay students, next, action of heat on a mixture of sodium propionate and soda lime. Dear student, sodium propionate की बात करें तो C H three C H two C O O N E, sodium propionate, इसकी soda lime N A O H plus C O, ये रिएक्शन बिल्कुल नेम रिएक्शन, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है soda lime decarboxylation. Soda lime decarboxylation में इसका डीकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा और बनेगा C H three C H three. कौन सा प्रोडक्ट बना है अपने पास? प्रोडक्ट का नाम हो गया एथेन, अपने पास प्रोडक्ट बन गया एजे। तो कौन सा ऑप्शन हो गया? सेकंड ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। C H three C triple bond C और सी एच थ्री अपने पास एल्काइन गिवन है। एक बार इसकी रिएक्शंस Na और लिक्विड NH3, Na और लिक्विड NH3, एक बार H2 पैलेडियम और कार्बन। डियर स्टूडेंट्स, इस तरह का जो रिडक्शंस कर रहे हैं उसमें अपने पास कौन सा प्रोडक्ट बनेगा? सिस वाला प्रोडक्ट बनेगा। यहां रिएक्शन करवा रहे हैं तो बर्च रिडक्शन हो गया और अपने पास ट्रांस वाला एल्किन बनेगा। ट्रांस वाला तो ए क्या बनना चाहिए? सिस वाला एल्किन बनना चाहिए। फर्स्ट में दोनों में सिस वाला एल्किन है। और बी कौन सा एल्किन बनना चाहिए? ट्रांस वाला एल्किन बनना चाहिए। तो ये कैसी एल्किन होगी? ट्रांस एल्किन होगी, ये सिस एल्किन होगी। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके, Next C H three C H triple bond, double bond भी प्रेजेंट है और अल्कोहल ग्रुप भी प्रेजेंट है। पीसीसी से हम ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, पीसीसी से ऑक्सीडाइज करते हैं तो डबल बॉन्ड रिटेन रहता है, डबल बॉन्ड पे कोई फर्क नहीं पड़ता है और CH2 किसमें कन्वर्ट हो जाता है, CH2 अपने पास CHO में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसमें बन जाएगा CH3 CH double bond CH CHO में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन सा प्रोडक्ट है ऐसा अपने पास CH3, जिसमें डबल बॉन्ड तो रिटेन रह रहा है, ये हो गया। कौन सा ऑप्शन हो गया, सेकंड वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Next, which of the following will undergoes SN2 reactions? कौन सा SN2 reactions देगा? तो ये कैसा हो गया, अपने पास हेलो एरिन्स हो गया, डबल बॉन्ड के करेक्टर आ जाएंगे रेजोनेंस के कारण और SN2 के लिए रिएक्टिव नहीं होता है, SN1 और SN2 दोनों ही नहीं देता है। ये वाला कंपाउंड SN2 reactions दे देगा। इस वाले कंपाउंड में रेजोनेंस के कारण कैसे करेक्टर आ जाएंगे, डबल बॉन्ड के करेक्टर आ जाएंगे यहाँ पे, तो ये भी SN2 reactions नहीं देगा। ये ब्रिजेड पोजीशन है और ब्रिजेड पोजीशन भी कौन सी रिएक्शन नहीं देती है, SN2 reactions नहीं देती है। तो कौन सा कंपाउंड SN2 reactions देगा, सेकंड वाला कंपाउंड SN2 reactions देगा। ओके, 84। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, इसका हाइड्रोलिसिस करें, इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने पास प्रोडक्ट बनेगा C डबल बॉन्ड O और एस्टर का हाइड्रोलिसिस करेंगे एसिडिक, तो ये बन जाएगा COH। Dear students, ये अपने पास हो गया अल्फा और beta, beta keto acid, beta beta keto acid easily heat करने पर सिंपल डीकार्बोक्सिलेशन देते हैं और अपने पास क्या बन जाएगा, ये वाला कंपाउंड डीकार्बोक्सिलेशन होगा और अपने पास ये वाला कंपाउंड बन जाएगा साइक्लोहेक्सेनोन। कौन सा ऑप्शन है, साइक्लोहेक्सेनोन। सेकंड वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। C H three C H C L C L alcoholic KOH NaNH2 के साथ रिएक्शंस करवा रहा है। अल्कोहलिक KOH NaNH2 elimination होगा और एलिमिनेशन से अपने पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, ए प्रोडक्ट अपने पास बन जाएगा C H triple bond C H बन जाएगा। इसकी reactions red hot Fe tube में करवाते हैं, रेड हॉट एफी ट्यूब। तो यहां पे अपने पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो इसका साइक्लिक पॉलीमराइजेशन या ट्राइमराइजेशन होगा और अपने पास इस कंपाउंड में बेंजीन अपने पास बन जाएगा। तो प्रोडक्ट अपने पास क्या रहेगा, बेंजीन एज ए प्रोडक्ट रहेगा अपने पास 2 नंबर। ओके, नेक्स्ट Okay students, next 86, then B is, B हमें पूछा है। रिएक्शंस में अपने पास इसकी रिएक्शंस H plus के साथ रिएक्शंस करवाएंगे बेंजीन की, तो ये अपने पास फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस होगी, ये अपने पास कार्बोकेटाइन बनेगा और कार्बोकेटाइन बनके ए प्रोडक्ट जो अपने पास बनेगा, ए प्रोडक्ट वो अपने पास बन जाएगा, ये क्यूमिन एजे अपने पास ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा, जिसे हम क्या कह देंगे, क्यूमिन कह देंगे। इसकी रिएक्शन O2 के साथ करवाएंगे तो क्यूमिन हाइड्रोपरोक्साइड बन जाएगा। ये अपने पास जो बनेगा उसे हम कह देंगे C, अपने पास cumene hydroperoxide, C, C S three, C S three और ये O, O और H, cumene hydroperoxide. इसकी डाइल्यूट H two S O four के साथ रिएक्शन करवाएंगे H plus के साथ, एक तो अपने पास बनेगा फिनोल और एक प्रोडक्ट बनेगा अपने पास एसीटोन एजे प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, पूछा क्या अपने को, पूछा ये then बीज, तो बी क्या अपने पास, बी क्या हो गया, क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड हो गया। तो अपने पास बी कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया, क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड हो गया। ओके, नेक्स्ट एक कंपाउंड है अमाइन, अमाइन की रिएक्शन क्लोरोफॉर्म और KOH के साथ करवाते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोडक्ट क्या बनता है, ए बनता है। ए का हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तो बी और सी बनता है। उसके रिगार्डिंग हमें इस क्वेश्चंस में ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सबसे पहले हम इसकी रिएक्शंस करवा लेते हैं, C S three, C H two, C H two और एन एच टू, ये तीन कार्बन एटम हो गए, वन, वन, टू और थ्री, एक एन एच टू हो गया। इसकी reaction C H C L three plus K O H, कौन सी रिएक्शन है बेटा, ये रिएक्शंस अपने पास कार्बिल अमाइन आइसोसाइनाइड रिएक्शंस क्या बन जाएगा, C S three, C H two, C H two और क्या बन जाएगा, एन सी बन जाएगा। इसकी रिएक्शन में एसिडिक हाइड्रोलिसिस करवाएंगे तो अपने पास बी और सी दो प्रोडक्ट बनेंगे, उसमें से फर्स्ट एक प्रोडक्ट हो जाएगा C H two, C H two और एन एच टू, ये प्रोडक्ट अपने पास बन जाएगा। एक प्रोडक्ट अपने पास बन जाएगा फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड। तो first of all one of the product during the reaction can give silver mirror test. Dear students, formic acid है वो सिल्वर मिरर टेस्ट देता है। फॉर्मिक एसिड की रिएक्शंस टोलेन रिएजेंट के साथ करवाते हैं, ये Tollens reagent ammoniacal AgNO3, NH4OH plus AgNO3, Tollens reagent के साथ करवाते हैं तो अपने पास बन जाता है, एक तो क्या बन जाता है, ये टॉलेंस रिएजेंट, इसे रिड्यूस कर देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, ये क्या बना देता है, CO2 बना देता है, ये Ag, तो टॉलेंस टेस्ट देता है। Second, one of the product is secondary amine, बात कैसा है, प्राइमरी एमीन है, ये ऑप्शन क्या हो गया, इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया।
ठीक है, one of the reaction is the Reimer-Tiemann reactions, it is not a Reimer-Tiemann reaction, carbyl amine isocyanide reactions, तो ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। For product A, 4 mole of KOH required, no, for product 3 mole of KOH will be required. Okay, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? फर्स्ट वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट ऑप्शन हो गया। Which of the one is the biodegradable polymer? Dear students, first nylon 2 nylon 6 अपने पास एनसीईआरटी में लिखा हुआ है nylon 2 nylon 6 is a biodegradable polymer, is the polymer of the glycine और amino caproic acid. Okay dear students, तो ये कैसा होता है? Biodegradable. Nylon 6 6 bio non degradable, nylon 6 भी नॉन डिग्रेडेबल, डेक्रोन भी क्या होता है? नॉन डिग्रेडेबल पॉलीमर होता है। Next, which of the following reactions of the glucose can be explained only by the cyclic structure? Glucose form pentacetate. कहते हैं कि ग्लूकोज साइक्लिक स्ट्रक्चर में होता है। आप ग्लूकोज की एसाइक्लिक स्ट्रक्चर बनाते हो तो बनाते हो C H O, C O H, H, third carbon C O H, H, O H, H, C O H, H और C H two O H. Okay dear students, 1 2 3 4 5 6 acyclic structure. अगर ग्लूकोज की साइक्लिक स्ट्रक्चर होती तो सी ओ एच और H, C O H H, C O H H, C O H और एच, सी एच ऑक्सीजन और C H two O H. Glucose form pentacetate. अगर इस फॉर्म में हो तो 1 2 3 4 5 ग्लूकोज क्या बना देगा? पेंटाएसिटेट बना देगा। साइक्लिक फॉर्म हो चाहे एसाइक्लिक फॉर्म हो, 1 2 3 4 और 5, ये इसको स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन नहीं करता है। Glucose react with the hydroxyl amine and form oxime. Glucose hydroxyl amine के साथ रिएक्शन करके ऑक्साइम बनाता है। पेंटाएसिटेट बिल्कुल हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ रिएक्शन करके ऑक्साइम बना देगा। Pentacetate of glucose does not react with the hydroxyl amine. Pentacetate, अगर पेंटाएसिटेट बना दिया तो फिर कौन सा ग्रुप फ्री नहीं हो पाएगा, रिंग ओपन नहीं हो पाएगी, कार्बोनाइल ग्रुप क्या नहीं होगा, फ्री नहीं होगा। तो ये कार कौन सी स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करती है? साइक्लिक स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करती है। Glucose is oxidise by the nitric acid to gluconic acid, बात तो सही है, लेकिन नाइट्रिक एसिड ओपन करेगा और दोनों को ऑक्सीडाइज कर देगा। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो गया? थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Okay, Next, consider the following statement. Analgesic have pain killer effect. Dear students, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा है एनाल्जेसिक का कैसा इफेक्ट होता है, पेन किलर होती है। एंटीसेप्टिक किल और arrest the growth of micro organism, बिल्कुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को रोक देती है। Antihistamine inhibit the action of the compound histamine, बिल्कुल एंटीहिस्टामिन हिस्टामिन को ही तो क्या करती है, रिलीव करती है। तो कौन से करेक्ट हो जाएंगे, first, second and third correct statement हो जाएंगे। Okay dear students, okay, organic का पेपर आपने डिस्कस किया। ओके, thank you, जय जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, दंगल08 का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं अपन। तो देखिए सबसे इनऑर्गेनिक का पार्ट है उसका मैं सॉल्यूशन करवा रहा हूँ। 17 क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन नंबर 51 से अपन देखें। The electron gain enthalpy of halogen in kilojoule R is given F minus three three two, C L की 349, 324 और आयोडीन की माइनस टू नाइन्टी। तो the less negative value for the fluorine as compare to that of C L is due to. देखिए ये आपने <clears throat> बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है पीरियोडिक टेबल में कि जो सेकंड पीरियड जो होते हैं उनकी जो एफिनिटी होती है वो थर्ड से कम होती है। रीज़न क्या होता है, सेकंड पीरियड का जो साइज होता है वो स्मॉल होता है, स्मॉल साइज में अपन इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो वहाँ रिपल्सन फोर्स क्या होता है, ज़्यादा लगेगा। तो अपन देखो strong electron electron repulsion in the compact two P subshell of fluorine. Fluorine में टू पी ऑर्बिटल रहता है, टू पी में इलेक्ट्रॉन अपन ऐड करेंगे तो टू पी का साइज क्या होता है, स्मॉल होता है। तो ये इसका रीजन फर्स्ट जा रहा है। फिर आ रहा है strong electron electron repulsion in the bigger three P, नहीं इसमें स्ट्रॉन्ग नहीं लगता, इसमें वीक रिपल्सन लगता है। फिर स्मॉलर इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रीजन नहीं होता इसमें। इसमें जो सब सेल होता है उसका साइज स्मॉल होगा और इलेक्ट्रॉन अपन जैसे स्मॉल साइज में इलेक्ट्रॉन जैसे ही अपन ऐड करेंगे, इलेक्ट्रॉन जैसे अभी अब ये साइज अपने पास है, ऐसे जैसे साइज ले लीजिए, जैसे टू पी का साइज है, ये थ्री पी का साइज है, तो टू पी का साइज स्मॉल होता है, अपन बाहर से इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो रिपल्सन क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा। तो first answer is correct. Next लेते हैं अपन, निम्न में सही नहीं है, which of following not correctly matched. देखिए बेरियम का एप्पल ग्रीन कलर होता है और सोडियम का गोल्डन येलो कलर होता है, स्ट्रोंशियम का ब्रिक रेड नहीं होता है, इसका जो है इसका ब्लड रेड कलर होता है, ब्रिक रेड कलर तो कैल्शियम का होता है। तो थर्ड आपका इनकरेक्ट है। और मैग्नीशियम जो होता है वो फ्लेम टेस्ट शो ही नहीं करता है क्योंकि इसका आईपी आयनाइजेशन पोटेंशियल हाई होता है और मैको वैलेंस इलेक्ट्रॉन टाइटली बॉन्डेड होता है, वो इजीली एक्साइटेड स्टेट में जा ही नहीं सकता। तो मैग्नीशियम कभी कलर शो नहीं करेगा, स्ट्रोंशियम का colour colour lithium crimson red colour show करेगा। तो नॉट करेक्टली मैच पूछ रहे हैं तो थर्ड और फिफ्थ जो है वो आपके सही आंसर जाएंगे। नेक्स्ट लेते हैं, दर्शाए गए संबंधित गुणों का सही क्रम, which of following order is not correctly according the property indicate the against them. देखिए पोलराइजेबिलिटी जो पावर है वो एनाइंस पर चार्ज डेंसिटी जिस पर ज़्यादा है, यहाँ चार्ज डेंसिटी क्या है बच्चों, कम है। देखिए ये सी एल डबल बॉन्ड, ये ओ नेगेटिव है, तो यहाँ क्या है आपके पास रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस है, तो एक नेगेटिव चार ऑक्सीजन पे डिस्ट्रीब्यूट होगा और यहाँ एक नेगेटिव तीन पर जाएगा और एक नेगेटिव यहाँ दो पे जा रहा है। तो पोलराइजेबिलिटी जो है ये आपका गलत ऑर्डर है और पोलराइजिंग पावर आपका जो है कैटायन का ये सही जा रहा है क्योंकि चार्ज बढ़ रहा है आपका और साइज भी स्मॉल होता जा रहा है, पोलराइजिंग पावर बढ़ रही है। पोलराइजिंग पावर अपन आयनिक पोटेंशियल से मेजर करते हैं बच्चों, फाइव जो होता है चार्ज और साइज का रेशियो होता है। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो आयनिक कंपाउंड का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, तो NaCl, KCl में ये आयनिक कंपाउंड होते हैं और LiCl तो कोवेलेंट होता है, इसका कम ही होता है मेल्टिंग पॉइंट। और दूसरा मेल्टिंग पॉइंट लैटिस एनर्जी पे भी डिपेंड करता है, तो लैटिस एनर्जी जो है एन, एन ए की, KCl की, इनकी ज़्यादा होती है तो मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होगा। फिर थर्मल स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी बच्चों जैसे thermal stability inversely proportional to ionic potential होता है फाई। अब आयनिक पोटेंशियल जो होता है आपका टॉप टू बॉटम चार्ज और साइज, साइज बढ़ने से डिक्रीज होगा, थर्मल स्टेबिलिटी बढ़ेगी, तो ये भी ऑर्डर आपका करेक्ट आ रहा है, तो फर्स्ट इनकरेक्ट ऑर्डर हो गया आपका। इनकरेक्ट ऑर्डर इज, देखिए मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट बच्चों क्या होता है, म्यू होता है directly proportional to number of unpaired electron. तो अनपेड इलेक्ट्रॉन के अकॉर्डिंग आपको देखना है कि कौन सा आपका, अ, मतलब करेक्ट ऑर्डर है, कौन सा इनकरेक्ट ऑर्डर है। तो देखिए O2 में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, दो होते हैं अनपेड, और O2 plus में अनपेड होता है आपके पास एक होता है, और यहाँ अनपेड क्या आपके पास कितने हैं बच्चों, अनपेड यहाँ जीरो हो गए। O2 MOT से आपको चेक करना है, तो ये आपका इनकरेक्ट ऑर्डर आ रहा है, ये आपका इनकरेक्ट ऑर्डर है। NO minus NO, NO plus bond length, bond length देखिए बॉन्ड ऑर्डर से देख लीजिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो बॉन्ड ऑर्डर जो आपके पास NO का क्या आएगा, NO का बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है आपके पास, या फिर NO minus का ज़्यादा। देखो NO में यहाँ इलेक्ट्रॉन सेवन एट और फिफ्टीन सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन हो गए हैं और ये फिफ्टीन हो गए हैं और ये फोर्टीन हो गए हैं, तो बॉन्ड ऑर्डर जो आएगा इसका ज़्यादा आएगा, बॉन्ड लेंथ कम आएगा, तो ये करेक्ट ऑर्डर आ गया आपका। H two H two plus H two bond energy, देखिए यहाँ बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है आपका वन और यहाँ बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है आपका हाफ, यहाँ एच ई टू में बॉन्ड ऑर्डर हाफ आ रहा है लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग में है, तो बॉन्ड एनर्जी क्या होगी इसकी कम, और इसका बॉन्ड बी एम ओ में है तो बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी, तो ये भी करेक्ट ऑर्डर है। और NO2 और NO2 minus के अंदर देखें तो इसका हाइब्रिडेशन sp आ रहा है तो बॉन्ड एंगल 180 आने वाला है, और NO इसका जो बॉन्ड एंगल है ये 134 डिग्री के अप्रोक्सीमेट आएगा। और NO3 nitrate में sp2 hybridisation है लेकिन बॉन्ड एंगल 120 आएगा बच्चों, ये 120 हो गया और ये, अ, sp में 180 हो गया, तो ये भी करेक्ट ऑर्डर है। तो आपका first answer is correct. Next लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55 देखें, which is true for NH2, NH3, NH4 plus H. Hybridization nitrogen is same. देखिए हाइब्रिडेशन तो यहाँ सही है, sp3 hybridisation है, हाइब्रिडेशन sp3 है, फर्स्ट ऐसे ही हो गया। H N H bond angle is same, ये गलत हो गया क्योंकि बच्चों इसमें लोन पेयर आपके पास आ रहे दो और यहाँ आ रहा है एक लोन पेयर, यहाँ जीरो लोन पेयर है, तो बॉन्ड एंगल लोन पेयर जैसे जैसे बढ़ते हैं तो बॉन्ड एंगल क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो ये, ये वाला सेम वाला ये गलत हो गया आपका। ज्योमेट्री is a different सही है, ये ज्योमेट्री भी अलग अलग हो गई, एक पिरामिडल है, एक टेट्राहेड्रल आ रहा है और एक वी शेप आ रहा है। फिर number of lone pair on N atom are the same, geometry different है, number of lone pair N atom is same, ये भी गलत है क्योंकि देखो इसमें लोन पेयर आपके पास टू लोन पेयर है, इसमें वन है, इसमें जीरो लोन पेयर है, तो आपका ए और सी जो है बच्चों ये करेक्ट जाएगा। नेक्स्ट लेते हैं, optical isomerism is not shown by the complex. देखिए इसमें बाइडेंटेड लिगेंड ले रखे हैं, बाइडेंटेड में ये आपको पता होगा इस तरह का, जैसे ये कोबाल्ट ले लिया हमने, ये है ईन और ये भी है ईन। अब इसमें हमारे पास एक होता है सिस और एक होता है ट्रांस, एक सिस होता है एक होता है ट्रांस, ये प्लस थ्री में आपके पास। तो यहाँ आपके पास जो ट्रांस होता है ना बच्चों, जैसे सी एल सी एल, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है क्योंकि इसमें पीओस प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है। जैसे आप इसको बाइसेक्ट करोगे तो ऊपर नीचे आपके पास सेम लिगेंड आ रहे हैं, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होने के कारण ये जो थर्ड ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा, बाकी में पीओस नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव होंगे ये।
ओके बच्चों, नेक्स्ट अपन लेते हैं the pi acid ligand which uses its d orbital during the synergic bonding its complex. देखिए सिनर्जिक बॉन्डिंग का मतलब है बैक बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट है। ये जैसे ये मेटल ले लिया आपने, इधर आपके पास कोई लिगेंड आ रहा है और उस लिगेंड के पास आपके पास इधर ये फील्ड ऑर्बिटल है और ये आपके पास जा रहे हैं बैक बॉन्डिंग में, ये सिनर्जिक इफेक्ट आ रहा है। ये वैकेंट ऑर्बिटल होने चाहिए आपके पास। अब वैकेंट में डी भी हो सकता है आपके पास, पाई एंटी बॉन्डिंग वैकेंट भी हो सकता है। एनओ में, सी सिक्स एस सिक्स में, सी ओ में, इनमें पाई एंटी बॉन्डिंग वैकेंट होते हैं, लेकिन पी आर थ्री में आपके पास डी ऑर्बिटल वैकेंट होता है फॉस्फोरस में। ठीक है बच्चों, तो ये आपका second answer is correct. Electrolytic reduction of the alumina to aluminium by Hall Heroult process is the carried out. NCERT का बेहतरीन क्वेश्चन है, एग्जामों में कई बार पूछा गया बच्चों। देखिए एलुमिना होता है ए एल टू ओ थ्री, अब इसमें हम क्रायोलाइट मिलाते हैं N A three A L F six, ये क्रायोलाइट मिलाते हैं। क्रायोलाइट मिलाते ही इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, बहुत ही हाई होता है क्योंकि काफ़ी स्टेबल कंपाउंड होता है। तो ये मेल्टिंग पॉइंट को क्या कर देता है, कम कर देता है और कंडक्टिविटी को बढ़ा देता है क्योंकि नंबर ऑफ आयंस भी अवेलेबल कराता है। तो presence of cryolite which form a melt with lower melting temperature, lower the melting temperature नहीं, which lower the melting temperature कम कर देगा ये। In presence of cryolite which form the melt higher ये नहीं आएगा। तो ये आपका जो है थर्ड जो है करेक्ट हो जाएगा हाल हेराल्ट प्रोसेस में। Correct statement is K two C R two seven the yellow colour, K two C R two seven the orange colour. ये आपको पता है बच्चों, चार्ज ट्रांसफर, अ, स्पेक्ट्रा के कारण ये कलर्ड कंपाउंड होते हैं, जबकि इनमें अनपेड इलेक्ट्रॉन देखोगे जैसे क्रोमियम प्लस सिक्स में ही है यहाँ पर भी, और इसमें भी प्लस सिक्स में है, तो यहाँ डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, लेकिन चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा के कारण ये कलर्ड होते हैं। K two C R two seven the chromite with K O H, ये सही है। C R two O seven two negative, जैसे देखिए कन्वर्ट होता है C R O four two negative ion में, डाइक्रोमेट क्रोमेट आयन में कन्वर्ट होता है। तो ये जो है आपके पास बेसिक मीडियम रखोगे ओ एच माइनस, तो ये इसमें कन्वर्ट होगा, एसिडिक मीडियम में ये वापस कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये आपका ठीक आ गया। फिर when K two C R two seven heated the concentrated S two four presence of N A C L red vapour, तो ये क्रोमिल क्लोराइड की वेपर बनती है, टेस्ट होता है C R O two C L two chromyl chloride test होता है, जिसमें अपन, अ, साइड प्रोडक्ट देखेंगे तो K H S O four, N H S O four और ये बन जाएंगे, लेकिन यहाँ पर क्रोमिल क्लोराइड के कारण ये भी करेक्ट हो गया, तो ये तीनों आपका करेक्ट हो गए, सेकंड आंसर is correct.
Match list first with the list second, select the correct answer using the codes below in the list. Cyanide process बच्चों बहुत ही फेमस प्रोसेस है जिसमें कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स बन जाते हैं, एजी प्लस आयन के साथ में, अ, कॉम्प्लेक्स बन जाते हैं और वाटर सोल्यूबल कॉम्प्लेक्स बनते हैं। फिर जिंक, अ, उसमें क्या होता है, पहले जिंक के साथ बनाते हैं, फिर, अ, उसको हाई मेटल रिएक्टिविटी से अपन क्या कर सकते हैं कि जो एजी है, गोल्ड है, इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये cyanide process extraction of gold में और एजी में काम में लेते हैं। तो फर्स्ट में देखो डी है, डी में देखो तो आपका सेकंड आंसर ही जा रहा है यहाँ पर। और बी में, अ, फ्लोटेशन प्रोसेस में पाइन ऑयल अपन यूज करते हैं, ये फ्रोथर का काम करता है, फ्रोथर एजेंट होता है, झाग बनाने वाला एजेंट होता है। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन आपके पास देखो फर्स्ट है एस ब्लॉक में और एल्यूमिनियम में करते हैं, हाईली रिएक्टिव मेटल्स के लिए अपन, अ, जो है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन काम है। जोन रिफाइनिंग जो है अल्ट्रा प्योर, अ, जो सेमी कंडक्टर के लिए यूज करते हैं बच्चों, अल्ट्रा, अ, प्योर मेटल चाहिए तो जोन रिफाइनिंग मेथड अपन यूज करते हैं। ये प्योरिफिकेशन मेथड है मेटलर्जी का। तो second answer is a correct. How many sigma and pi bond present in the borazole? Borazole होता है बच्चों B three N three H six. इसकी जो स्ट्रक्चर है अब देखिए सब जगह आप एक एक हाइड्रोजन ऐसे ऐड कर दीजिए और ये आपके पास वैकेंट ऑर्बिटल से इसमें यहाँ पाई बॉन्ड इस तरह से बन जाएगा और जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है वो पाई बॉन्ड हो गया। तो सिग्मा बॉन्ड आप काउंट कर लोगे बच्चों 12 हो गए हैं और पाई बॉन्ड इसमें 3 हो गए। इसकी स्ट्रक्चर बेंजीन की तरह होती है, 12 सिग्मा 3 पाई। तो first answer is correct. Silicon get dissolve in the readily. Silicon आपको पता है कि जैसे एसिड में एचएफ में डिजोल्व होता है और बेस में एनएओएच में डिजोल्व होता है। तो सिलिकॉन होता है SiO2, silicon SiO2, और ये एचएफ में डिजोल्व हो गया तो ये आपके पास है ना एक कॉम्प्लेक्स बनता है H two S I F six. ठीक है बच्चों, ये आपके पास है हेक्सा साइन, हेक्साफ्लोरो सिलिसिक एसिड बनता है। तो ये आपके पास क्योंकि वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है इसमें और साइड प्रोडक्ट आपके पास वाटर बन जाता है एच टू ओ। तो ये आपके पास एच एफ आ जाएगा, ये एच एफ में ये वाटर सोल्यूबल एसिड बनता है इसमें। टोटल नंबर ऑफ, ये आपका फिजिकल वाला पार्ट आ गया। अभी मैं आगे बी सेक्शन में चलते हैं, ये एक सेक्शन हमारा कंप्लीट होता है।
हाँ, नेक्स्ट देखिए 91 नंबर क्वेश्चन, IP1, IP2, IP3। देखिए सक्सेसिव आईपी की वैल्यू आपको पता है बच्चों, जैसे I one, I two, I three, I four, I five, ऐसे देखो सक्सेसिव इंक्रीज होता जाता है। और जहाँ पर एकदम से जंप हो गए थे first, second, third, fourth, fifth, देखिए अब ये एकदम से यहाँ बढ़ गया, तो ये जो अपने पास है ना एकदम से जंप कहाँ हो रहा है आपके पास, सॉरी ये यहाँ पर जंप हो रहा है, ये मैंने, ये I three है, ये यहाँ पर एकदम से जंप हो रहा है। तो ये जो आपके पास आ रहा है, जितने आईपी की वैल्यू आएगी ना उतनी वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। हम सक्सेसिव आईपी वैल्यू से हम क्या कर सकते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये एकदम से जंप यहाँ पर बहुत ज्यादा जंप हुआ हमारे पास, तो valence electron, valence shell electron कितने हो जाएँगे बच्चों अपने पास, 4 हो जाएँगे। तो इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन में 4 होते हैं, तो आपका second answer is correct. The enolic form of acetone has, देखिए आपने टोटोमेरिज्म पढ़ी है, C H three C double bond O C H three, ये एसीटोन है। अब आपका इसका टोटोमर बनाओगे तो ये बन जाएगा सी एच थ्री सी, ये आ जाएगा ओ एच और double bond C H two, ये है इनोलिक और ये है कीटोनिक। तो ये इनोलिक फॉर्म में पूछा है, तो आप सिग्मा काउंट कर लीजिए, 3 4 5 6 7 8 9, 9 सिग्मा हो जाएँगे, 1 पाई बॉन्ड हो जाएगा और 2 लोन पेयर बच्चों यहाँ ऑक्सीजन के ऊपर 2 लोन पेयर हो जाएँगे। तो फर्स्ट आंसर is correct आपका। फिर आ रहा है give the nitrogen on the heating, nitrogen कौन देगा? तो बच्चों देखो अमोनियम नाइट्राइट जो होता है ना, इसको अपन हीट करते हैं तो N to gas देगा ये और plus H two O water बनेगा ये, नाइट्रोजन अमोनियम नाइट्राइट देता है। बाकी देखो एन एन ओ टू ये तो आयनिक वाले होते हैं, आयनिक वाले तो नाइट्रोजन नहीं देंगे, ये ऑक्साइड बना लेंगे या फिर N two plus O two बना लेंगे, फर्दर हीट करेंगे और बहुत ज़्यादा हीट करेंगे तब, बाकी अदरवाइज ये ऑक्साइड में जाके स्टेबल हो जाते हैं। फिर ए जी एन ओ टू की बात करें तो ये भी वही मेटल का ऑक्साइड बन जाएगा, ए जी टू बन जाएगा, एन टू बन जाएगा, ओ टू बन जाएगा, लेकिन नाइट्रोजन गैस जो बनेगी आपकी फोर्थ में ही बनेगी। XeF is complete hydrolysis gives, देखिए बच्चों XeF6 है, इसकी रिएक्शन वाटर से करवाएँगे। अब कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस के लिए कितने वाटर मॉलिक्यूल चाहिए, देखो 6 है तो यहाँ पर 3 चाहिए आपके पास, तो ये बन जाएगा आपका XeO3 बन जाएगा और साइड प्रोडक्ट जो है आपके पास आ जाएगा HF।
तो ये सिक्स एच एफ बन जाएगा। और ये एक्स सी ओ थ्री के आप स्ट्रक्चर भी बहुत अच्छे से जानते हो, एक लोन पेयर आ जाता है, पिरामिडल है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है और ये सॉलिड होता है, एक्सप्लोजिव नेचर का होता है। तो ये आपका third answer is correct. Which of the following xenon compound has the same number of lone pair as I three minus? देखिए I three minus जो है इस पर इस तरह का कंडीशन आ रहा है बच्चों, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन देखोगे तो एस पी थ्री डी आएगा, ये आयोडीन में seven, seven plus two nine और एक ten S P three D hybridisation. और यहाँ पर, अ, लोन पेयर देखोगे तो कितने लोन पेयर मिलेंगे आपको, तीन लोन पेयर मिलेंगे, थ्री लोन पेयर है इसमें। तो थ्री लोन पेयर आप देखिए किसमें आ रहा है, एक्स सी एफ टू में आ रहा है। जीनोन का आपका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री डी आ रहा है पांच, और पांच में से तीन घटाएंगे तो इसमें थ्री लोन पेयर आएगा, क्योंकि देखो जीनोन जो है इस तरह का जो स्ट्रक्चर आपके पास आ जाता है, ये लोन पेयर है, लोन पेयर आपके आ जाएंगे इक्वेटोरियल पोजीशन पर, एक्सियल पोजीशन पर फ्लोरीन आ जाएगा, लीनियर स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो थर्ड आपका आंसर जो है वो करेक्ट जाएगा बच्चों। तो ये हमारे पास है नाइन्टी फोर का आंसर हो जाएगा थर्ड। तो बच्चों ये हमारा पेपर कंप्लीट होता है। आप सभी का पेपर अच्छा ही गया होगा, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ सभी ने बहुत अच्छा किया होगा। अब दंगल हमारा, अ, हम आठ पे पहुंच गए हैं, दस दंगल हमारे होने हैं। कॉन्फिडेंस बना के रखना आपको। और मैं कहूँगा कि इनऑर्गेनिक में बहुत अच्छा स्कोर आप सभी को करना है, क्योंकि सभी बच्चे जो है इनऑर्गेनिक का, एन सी ई आर टी का बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर चुके हैं और एग्जाम में फाइनल NEET में भी बहुत अच्छा करना है। ओके बच्चों, thank you, जय जय CLC.